नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Shivkant. दोस्तों, अगर आपको whatsapp पर कोई मैसेज सेंड करता है और आप उस मैसेज को देख लेते हो या उस मैसेज को आप सीन कर लेते हो तो उस मैसेज के सामने ब्लू टिक मार्क लग जाता है, जिससे कि सामने वाले पर्सन को पता चल जाता है कि आपने उसका मैसेज को सीन कर लिया है। और अगर आप चाहते हो कि अगर आप किसी का भी मैसेज को सीन करो या आप किसी का मैसेज को रीड करो तो उस मैसेज के सामने टिक मार्क नहीं लगे, तो इस video पर आप बने रहिए, क्योंकि इस video में मैं आपको whatsapp की एक ऐसी सेटिंग बताने वाला हूं। इस सेटिंग को अगर आप ऑन कर देते हो तो अगर आप सामने वाले पर्सन का कोई मैसेज रीड कर लेते हो तो भी उस मैसेज के सामने ब्लू टिक मार्क नहीं आएगा, जिससे कि सामने वाले पर्सन को यह पता नहीं चलेगा कि आपने उसके मैसेज को सीन कर लिया है या रीड कर लिया है। तो चलिए दोस्तों, मिलकर देख लेते हैं कौन सी सेटिंग है और कैसे इसको आप ऑन कर सकते हो। तो यहाँ पर आपको अपनी whatsapp को ओपन कर लेना है, जिससे कि मैं यहाँ पे ओपन कर लेता हूँ। फिर यहाँ आपको थ्री डॉट पे आ जाना है। फिर यहाँ आप सेटिंग पे आ जाओगे। यहाँ पर आप अकाउंट पे क्लिक करोगे। फिर यहाँ आप प्राइवेसी पे आ जाओगे। अब यहाँ पर ये बाय डिफ़ॉल्ट ऑन रहता है तो इसको आपको ऑफ कर देना है। तो जैसे आप इसको ऑफ कर देते हो और इसके बाद में अगर आपके पास कोई भी whatsapp मैसेज आता है और आप उसको सीन कर लेते हो तो भी उस मैसेज के सामने ब्लू टिक मार्क नहीं आएगा, ओनली ग्रे टिक मार्क ही रहेगा, जिससे कि सामने वाले पर्सन को पता नहीं चलेगा कि आपने उसका मैसेज को सीन कर लिया है। तो यहाँ मैं आपको मैसेज सेंड करके दिखाने वाला हूँ। यहाँ पर मैं कोई मैसेज सेंड कर देता हूँ। तो यहाँ पर मैंने इस मैसेज को सीन भी कर लिया है। एक बार फिर से मैं आपको दिखाना चाहूँगा। मैं अपनी whatsapp को ओपन कर लेता हूँ। अब यहाँ पर मेरे पास ये मैसेज आया था और इस मैसेज को मैंने यहाँ पे सीन भी कर लिया है। अब यहाँ पर आप देख पा रहे हो कि यहाँ पे मैसेज के सामने ब्लू टिक मार्क नहीं आया है। तो दोस्तों, इस प्रकार आप ब्लू टिक मार्क को छुपा सकते हो। I hope video आपको पसंद आएगी। अगर video पसंद आए तो video को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और भी अगर आपको किसी प्रकार कोई video चाहिए तो आप हमें कमेंट करके बता सकते हो। धन्यवाद दोस्तों, thank you.